नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज कल एक निव्ज जो सबसे आदा ख़बर में है वो ये है कि 141 संसत के सदस्यों को MP को Member of Parliament को सस्पेंड कर दिया गया क्या होता है सस्पेंशन क्यूं किया गया सस्पेंशन इसके पीछे का क्या इतिहास है इस इतिहास को जानने के लिए सबसे पहले हमें चलना परेगा 13 दिसंबर 2001 को 13 दिसंबर 2001 को संसद भारतिये पार्लियमेंट में नौनियमी तुरूप की तरह कारे कर रहा था तभी गेट पर हूम मिनिस्ट्री का स्टीकर लगाए एक गारी एंटर करती है सेक्रिटी पर्सनल्स को डाउट होता है कि कुछ इसमें संदे है जब वो जाच करना सुरू करते हैं तो गारी में से कुछ लोग निकलते हैं और फाइरिंग स्टार्ट करते हैं फाइरिंग इतनी बुरी तरह करते है कि हमारे आठ जवान उसमें सहीद हो जाते हैं एक बिचारा गार्डेनर था वहाँ, उसको भी गोली लगती है, वो भी सहीद हो जाता है, लेकिन फिर कंट्रोल लेती हमारी सेना, हमारे जो सुरक्षा कर्मी वहाँ पे तैनात थे, उन्होंने कंट्रोल लिया, और जो टोटल पांच जो टेरिरिस्ट आये थे, वो पांचों म में, जो हमारे लोग सहीद हुए थे उस दिन, उनको याद करने के लिए एक मिनट का मौन रखा जाता है, 13 दिसंबर का दिन था, अभी विंटर सेशन चल रहा होता है, विंटर सत्र क्या होता है, पार्लियामेंट में आमुमन तीन तरह के सत्र बुलाया जाते हैं, आमुमन म में, दो सत्र के छे महिना होने से पहले, दूसरा सत्र हमें बुला लेना है, और नियम तह ऐसा कोई नियम नहीं है कि कितने सत्र होनी चाहिए, एक बार इस पर सवाल भी आ चुका है, और फिर सवाल आने की संभावना है, इसलिए इस चीज को कॉनसेप्ट क्लियर समझ लें, कि आमुमन तीन तरह के सत्र बुलाए जाते हैं, पहला जो सत्र होता है हमारा फरवरी में बजट सत्र होता है, जिसमें हमारा बजट पास होता है, दूसरा हमारा होता है जुलाई और अगस्त में वो होता है मौनसून सत्र, और तीसरा जो होता है हमारा विंटर सत्र, इसको स राज सभा का joint सत्र होता है यह आर्टिकल 108 में लिखा हुआ है कौन बुलाता है joint session यह important है कौन बुलाता है तो राष्टपती बुलाते हैं इसकी अध्यक्षता कौन करता है तो लोग सभा की speaker करते हैं अगर लोग सभा की speaker किसी कारण वस उपलव नहीं है तो लोग सभा के deputy speaker कर करते हैं अगर वो भी उपलव नहीं है उस दिन तो राज सभा के deputy chairman करते हैं यह important इसलिए है क्योंकि आज तक सिर्फ तीन बार joint session बुलाया गया है लेकिन परिक्षाओं में इसे लगभग सैक्रो बार पूछा जा चुका है एक समाल अक्सर यहां से कौन आता है कि इसमें कोर हो गई हमारे कितने तरह के सत्र होते हैं अब हम चलते हैं 13 दिसंबर 2023 की तरफ 13 दिसंबर 2023 को सत्र फिर वैसे कारे कर रहा था नॉर्मल करवाही चल रही थी एक मिनट का मौन रखा गया था 13 दिसंबर 2001 में सहीद हुए सैनिकों के लिए और जो सुरक्षा करमी थे उनके लगता है प्राइमा फेसी कि सायद कोई गिर गया है लेकिन जब वो नीचे कूदता है और धीरे धीरे टेवल पर टेवल आगे भरता जाता है तब सबको लगता है कि नहीं कुछ दाल में काला है कुछ हमारे जो मजबूत सांसत थे उसको पकर के घेर लेते हैं उसकी पिटा का कैनिस्टर होता है उसमें से पीला कलर चारो तरफ फैल जाता है लोग सभा में उसके बाद से जो लाइफ फूटेज था उसको बंद कर दिया जाता है लेकिन उसके पहले जो लोग सभा के स्पीकर होते हैं उनके द्वारा बोला जाता है कि आज की कारवाई सगित की जाती यहां तक मामला होता है मामले में जाच में पता चलता है कि 6 लोग थे उनका brainwash किया गया था कि भगत सिंग की तरह भगत सिंग ने भी इस तरह का कुछ कार किया था लेकिन उस पर हम नहीं जाएंगे हम जाएंगे कुछ technical aspects पर उसके बात क्या होता है लोग सभा का जो सतर अगला स्टार्ट होता है उसमें जो विपक्षी पार्ती होती है वो इस चीज के लिए आवाज उठाती है कि जब लोग सभा में सांसद ही सुरक्षित नहीं है तो देश कैसे सुरक्षित होगा और देश की सुरक्षा की जिमेदारी दी जाती है ग्री मंत्री को, होम मिनिस्टर को वो ग्री मंत्री से जवाब मांगते हैं और बोलते हैं कि जब तक जवाब नहीं मिलेगा वो कारवाही को आगे नहीं बढ़ने देंगे, इसके लिए वो शोर सरावा करते हैं कुछ तक्ते ले आते हैं, तक्तों पर यहीं बाते लिखी रहती हैं तो जो लोगसभा के स्पिकर होते हैं, सेम यह चीज राजय सभा में भी हो रहा होता है तो लोगसभा के जो speaker होते हैं, वो धीरे धीर करके लोगों को नहीं सांसदों को suspend करना शुरू करते हैं और कुल मिलाके 141 सांसर suspend हो जाते हैं, 95 95 लोगसभा से होते हैं और 46 राजसभा से होते हैं बात यह आती है क्या यह जो सांसर सस्पेंड हुए है क्या इसके लिए पीछे कोई रूल है अब यहां हमारे exam point of view से की important बात आती है important बात आती है कि लोगसभा और राजसभा की जो कारवाई होती है उसके लिए अलग से एक rule book है जिससे कहते है rules of procedure and conduct of business in लोगसभा और जो रा rules of business and conduct है उसका article 373, article 374 और article 374A जो कि 2011 में जोड़ा गया है इसके तहत अगर कोई आदमी हंगामा करता है अगर कोई आदमी रास्ते में आता है अगर कोई आदमी किसी को बोलने से रोकता है तो उस पे लोगसभा की speaker और राजसभा के जो chairman होते हैं उसको suspend कर सकते हैं तो इस इसी article के तहद इन लोगों को suspend किया गया है अब हमारे exam point of view से इसमें तीन चार चीज़ important थी मैं फिर से repeat कर देता हूं उस पे आप जरूर गौर कीज़ेगा सवाल हो सकता है यहां से PT मेंस और interview तीनों में पूछा जाएगा पहला चीज क्या है किस article के तहद तीन सदन होते है क्योंकि winter session बार-बार आता है तो कोई भी article इसे related नहीं है जबाव यह है सिफ एक article है article 85, article 85 सम्विधान का जो कि कहता है कि दो सदनों के बीच में 6 महिने से ज़्यादा का gap नहीं होना चाहिए दूसरी बात कि जो speaker या chairman ने suspend किया है किसी सांसत को यह क्या इसके लिए रहान में कोई रूल नहीं है यह जो रूल है यह है rules of procedure and conduct of business in लोकसभा यह लोकसभा में कारे जो कारेवाली होती है जो की काम कैसे होगा उसके article 373, 374 और 374 एक के तहट suspend किया गया है और वैसी राजसभा में article 255 के तहट इनको suspend किया गया है अब जानेंगे कि suspension होता क्या है तो suspension में ज्यादा कुछ नहीं होता है बस यह वो जो सतर चल रहा है उसमें 3-5 दिन तक यह जो भी सजा मिली है उसके साब से यह सतर को attend नहीं कर सकते हैं या पिर पूरा सतर जैसे अभी winter session चल रहा है सीत कालीन सतर चल रहा है तो पूरे सतर में यह parliament में जो session है उसको attend नहीं क session को attend नहीं कर सकते हैं तो क्या सिर्फ विपक्ष ही suspend हो सकता है नहीं ऐसा 2014 में हुआ है कि सता पक्ष के लोग भी suspend हुए हैं और सबसे पहली बार जो suspension हुआ था यह 1963 में हुआ था तो यह important कुछ topics थे अगर आपको अच्छा लगा तो comment किजिएगा इसको मैं आगे continue करूँग किस्ट मेरेगा पुर शर्ण में हे टार जगा में हुआ है उते हैं